यह स्टेट विच MCQ विच सही उत्तर ते किमें पहुंचना है इसनी सीरीज है पिछली पार्ट विच असी पांच जड़ लॉजिकल बेस्ट ट्रिक किते हैं सी जड़ सब तो अच्छे साबित हो सकते हैं नाल नाल उदा आरना डिसकस किती हैं सी इस वीडियो वेच असी प्रॉबिल्टी बेस्ट टकनीक दा नंबर वी छे साथ अठ दे करीव है जो इंपॉर्टन हैं लेकिन इस विच सब तो महत्तपूरण जड़ी सब तो सौखी है ते ज्यादा मार्क्स गेन कर सकते हैं मिनिमम तुसी दस तो पंदरा मार्क्स मैं फिर विए थे बारा मार्क्स लिखने दस तो पंदरा मार्क्स इंक्रीज कर सकते हो पर तो नो किता है ये एनलेसिज नो चंगी तरह समझना होएगा ये एनलेसिज में 2011 तो पी-स्ट दा जो एक्जाम होए हम तो 2001 तक दे बिश ते इस सारी सीरीस ही उनना दे एनलेसिज दे बिश दे होएगी हां इस दा फाइदा जिसने त्यारी केंडिडेंट कीती है बेशक कट कीती है बेशक बहुत ज्यादा कीती है तिन्ने कैटागरी दे केंडिडेंट्स नूँ इस ता फाइदा होएगा पर नॉलज ते तरक तो बिना कोई भी स्टेटजी नूँ अपलाई नहीं करना हलाग जिस तरह आंद वाला विकल्प कहा जाएगा उस दे अदार ते नाल लॉजिक अपलाई करके असी राइट अंसर ते अराम नाल पहुंच सकते हां दस तो पंदरा अंक गेन कर सकते हां इसलिए सानु समझना होएगा के लंबी पूछ कल्ला एक शबद बोल देना काफी नहीं है अनलेसिस ने जा सकते हैं तो प्रेशन उत्तर देना है उसलिए सब्सक्थर पहला थानू नौलेज चाहिए थी है नौलेज नहीं है तो इसी तर्क प्रयोग करते हैं लौजिक दा प्रयोग करते हां जो दो लाचिक वी कर पूंदा था आसे और त्रिक स्टेस्टी रूल नुक्ता नियम अप्लाई कर दे हां विचो एक option है साड़े कूल long tail option एगल बार बार repeat होएगी क्योंकि सब तो पहला knowledge होएगी knowledge तो बाद तरक होएगा तरक तो बाद long tail जेडिया वराइटी है analysis दे बेस्ट लभियां उना नों देखांगे के सब्सक्राइब करना है इसनों लागू करना है वो लागू करन तो बाद फिर असी तरक दा प्रयोग करांगे इस तरक नों किते वी असी छड़ना नहीं है डिपेंड करता ह कि लॉंग टेल दी केड़ी केड़ी साथे कुश्चन दे सामने हां आउ पहला समझ लिए के लॉंग टेल दियां केड़ी केड़ी केडियां अडेंटिफाइ में किती हैं यह मैं डायाग्राम बनाया है कि जिनना analysis कीता है पिछले पेपरां दा पीस्टेट दी पेपरां दा इसनों दूसरे पेपरां ते अप्लाई करन ली है जे मैं नहीं कहांगा उस वेच सब तो पहली कैटागरी है वान वार्ड जा इकोल ट्रेट उदी एक्जामपल नाल नाल दे रहे हां इसनों जान बुझ के मैं रेड कलर कीता है रेड कलर दा मतलब खतरा इस ते असी एज़ तो लॉंग टेल्स एक दूजे दे बराबर नहीं हन ता उना नो तीन पागाविच वंडिया गया है एक थोड़ी लंबी पूँच वाले प्रशन जिसनों कटलाल रंग कीता गया है लेकिन एना दो कैटागरीज नो मैं रेड कलर्च रख्या है इट मीज इना दोना ते रु जो आंदी है इस ते अती तरक ना तरक वता किते वी नहीं छड़ना ना एक गल समझ लो जिन्दगीच भी समझ लो तरक ता छड़ना यह नहीं है हाँ इते तरक थोड़ा ज्यादा लगा के इस ते राइट अंसर तक पहुंचिया जा सकता है ता मोस्ट इंपॉर्टन जेड वी दो पागाविच वंडिया है मैं एक सब तो छोटी रह जान दी है एक सब तो लंभी हो जान दी है इस तरह दे कोश्चन नों किसे भी हालत विच छड़ना नहीं है ए तोड़े मार्क्स कि में पक्के हो सकते हैं पहला आपा समझ लगिए के ए टेल केड़ी है रेड वाली केटागरी और ग्रीन वाली केटागरी इस ते असी अप्लाई करना है इस ते अप्लाई नहीं करना इसनों एक चार पांगाविच वंड के मैं दसल गहां के टेल दा फर्क की हो सकता है ए बी सी डी ऑप्शन ने मन लो एक कुश्चन है उस दी पहली ऑप्शन एनी लंभी है तीसरी वी ओनी लंभी है लेकिन चौती बहुत ज्यादा लंभी हो गई अच्छा कई वारता इस दी लंभाई इस तो वदवी हो सकती है इस दे मिड़ विच भी हो सकती है दूसरी तरह दी है ए बी सी डी इस दी पहली दी लंभाई एनी है दूसरी दी लंभाई थोड़ी ज यह जादा है, c दी लम्बाई वोस तो थोड़ी जैदा है, d दी लम्बाई थोड़ी जैदा है, यह समझे लेना जरूरी है कि जरूरी नहीं कि d ही लंबा होएगा हो, a वी लंबा हो सकता है, b वी, c वी, d वी, अच्छा एना दे विच्च हुन फर्क नजर आएगा तो अनूं अच्छा अगे है A, B, C, D A दी लंबाई वी है B दी लंबाई वी है लेकिन ओ लगबग बराबर है दूसरी यां जो तो टेल्स ने ओ लगबग बराबर है जो था हो सकता है A, B, C, D एक option बहुत ज्यादा लंबी है दूसरी option भी लंबी है लेकिन उस तो कट है तीसरी option इस तरह दो तर डी दो नहीं ब्राबर हैं इस नुक्ते नो सब तो असान मैं क्यों कह रहे हैं हां सिर्फ इस लई क्योंकि नुक्ते नो देखने सार ही तुसी राहिट आंसर अडेंटिफाई कर सकते हो जिनने पिछले PS टेट दे पेपर देखे न उना विच लगबग एस तरह दे पांज तो सत कोश्चन राम ना मिल दे हैं और ये पांज तो सत कोश्चन हंडर्ड परसेंट शोर किहा जा सकता है लेकिन अपा इते 95 कह के चलांगे बाकी तर कवी लगाना है अच्छा दूसरा option ए है कि इने विच एक टेल बहुत लंबी भ चल दे हां ये सही हो सकता है इसलिए अटेक की करना हुंदा है एथे ता सिर्फ तुसी लॉंग टेल नो ही अटेंड करना है जदो नौलज नहीं है तरक खतम हो गया लॉंग टेल फिर देखके फिर लॉंग टेल ते स्टैम जेडी सी कॉश्चन पुछया गया सी ओदे विच अटे पैंडिंग है जे पैने ते नैचरली है के तुसी तरक लगान दा टाइम नहीं है तो तुसी इसनू टिक कर दोगे अच्छा इस आप्शन विच की है के तो नू सिर्फ एथे अटेक असी लॉंग एस्ट ते कीता थी इत थे असी अटेक लॉंग एस्टे वी करांगे और जो स्टैम होएगी ओस दा रिलेशन एदेनल ते एदेनल दोना ना देखांगे इद इदना नहीं जित्थे देखनली लंबी पूंच मिल दी है जेडियां सारियां इन अनिकल दे ओथे फर्क थोड़ा ज्यादा लाएगा दूजी प्रॉबिलिटी कर जांदी है लेकिन जित्थे इते पांच सत्थ स्वाल एता तो अड़े हरंडर परसेंट पाया तो अड़े खोली पाया लेकिन इस दी प्रॉबिलिटी भी जहें स्वाल भी पंज तो सत्थ रामनाल मिल जान देया मतलब के एक सोप जा कोश्चना विच्चों पांज दे पंजी सेक्शन जड़ जो नौलज ते तरक अप्लाई नहीं होया फिर तुसी दोना इना ते अटैक किता है और अटैक करके फिर तरक अप्लाई किता है तरक दा मतलब है एदे ते स्टैम दे विच जो पुछया गया है वो अंसर लगता है जे अप्लाई कर दे हां ता 60% प्रॉबिलिटी राइट ह है चौथी केटागरी विच असी देख रहे हैं कि एक टेल लंबी है लेकिन दूसरी उस तो छोटी है लेकिन यह उपर वाला निक्ता ही लगबग एथे अप्लाई किता जाएगा इस दी प्रॉबिलिटी 60 तो 65% रिंदी है कैसी से राइट अंसर ले सकते हैं जिते में रेड प्रॉठीं यह नहीं होएगा नहीं हां यह क्रोस्ट मरुक्त है क्योंकि यही जल्दी-जल्दी जना है और कोई साइन और करांगे क्योंकि नहीं अप्लाई करूद है ज्लाउट यह कमें पट है एवाले नुकते विच असी इसनों भी जल्दी जल्दी कंसिडर कर जे मान लो टाइम नहीं है जे लॉजिक ना अप्लाई हो गया का लॉजिक लॉजिक की है मोस्ट इंपॉर्टन क्वालिटी ओफ एफ्टिव टीचर इसनों मैं अंडरलाइन कीता और की सब्जेक्ट टीच करन नाल मोस्ट इफेक्टिव बन जाएगा जाएगा जां मोटीवेशन नाल जेक मोटीवेट किसे नों तुसी कर दता है को फोर्स परदती है तां ओ बच्चा खुद भी लर्न कर सकता है तो मैं लोजिक अप्लाई करके ए छोटी नूँ शौट एस्ट नूँ चूज कीता राइट उन से अगे वन वर्ड है नहीं अप्लाई होगा वन वर्ड आ रहे है नहीं अप्लाई होगा दिखो जिदो वन वर्ड एक या दो आ रहे हैं ते दूसरे दो दो शबद ने फ्रेज ने उत्थे तुसी ये नुक्ता अप्लाई नहीं कर सकते ज्यादा description option विच चाहिए नहीं अप्लाई होएगा नहीं इते इसलिए अप्लाई नहीं होएगा क्योंकि यह terms use होई यह हैं sentence यह statement ते एप्लाई होना है याद रखन जो गल है कि sentence है जित्ते statement है हाँ अगे चलके वैसे दस दिना है जित्ते definition जा मीनिंग पुच्छा गया है 100% यह नुक्ता अप्लाई होएगा हो तो आदे marks sure है अच्छा which of the learners not exclude अच्छा नहीं होएगा क्योंकि वन वर्ड वर्ड है पंजाबी आसी नहीं देख सकते क्योंकि certain we just reproduarch Rod Nikki अवारा मैंति जो आया ज्याद rubbish अथा पंजापबी जगाते इंग्लीश पि देखांगे वन वर्ड वर्ड नहीं? अपलाई होए गा? नहीं? अपलाई होएगा? नहीं अपलाइ रिंगा होएगा नहां या गया जब्लाई होएगा वन वर्ड है नहीं अपलाई हो बडरपर डिचितल है रेंज एकवल है है नहीं अप्लाइः होएगा वन वर्ड नहीं अप्लाई'm अभी थिसरा रहो चोलिψ्ट है नेगटिव सटेम नेगटिव सटेम भीच letter PG probability of right answer shortest दी हो जान दी है एनने नाल में अप्लाई करांगा logic knowledge जो multiple intelligence बारे मेनु है multiple intelligence is district set of processing operation by using an individual to solve the problem हाना ठीक दिखाई दे रहा है discipline should be presented in a number of ways learning could be assessed in this emotional intelligence the IQ the not relation भी है एक्सेप्ट नौ इते logic apply होंदा दिखाई दे रहा है राइट अंसर डीवल ज्यादा जाना बंदा है knowledge ते reasoning ना apply हो रहा है raw material वन वर्ड नहीं अप्र वन वर्ड वन वर्ड वन वर्ड सब तो लंबी statement एकदम attack हो रहा है ज्यादा लंबी है what is meant very important जित्थे meaning पुछिया गया है definition है naturally होते statement ते sentence आना है मैं hundred percent वैसे the short ही दिन नहां पर रहे थे तुसी 95% लेके चलो के longest ही right answer होईगा schema organized packets of information stored in long term memory organized मैं हून लॉजिक अप्लाई कीता information stored in long term memory हां long term memory वैसे cognitiveism दे टर्म है प्याज एक constructive दा सी लेकिन ए वालियां चीजां साफ दस रही हैं हम दूजिया ना compare कर सकते हो तो जल्दी ये थे answer ते पहुंच सकते हैं so cdp चो मेरे ख्याल चसानों तिन कदे करीब जड़े ने attack वाले मिलेने पाशा विच्च सब तो ज्यादा probability है maths विच्च सब तो cut probability है इस नुक्ते नो apply करन दी और environment विच है मिडल वे उसनों ले सकते हैं लेकिन पाशा विच्च सब तो ज्यादा है जल्दी जल्दी देखने है एक word है एक word है एक word है एकोल है छोटी लेंथ है एक दम वड़ी लेंथ है उपचार आत्मक सिख्यादा आर्टिडी लंबी पूंच है जे मनलो तो अड़े को दो चार सेकेंड है तो इससे नो करनों एक क्या जानदा है कि तो हाड़े question challenge हो सकते है इस लिए objectivity maintain रखनी है right answers universal right answer होना चाहिदा है इसलिए ओर right answer जेड़ा होंदा है उसनों justify करन ले maximum words add कर दा दूसरा कारण के जिए बाकी रॉंग option जैसनों destructor कहने हां ओदे विच और है और को टाइम दी कमी में जिनना analysis कीता हो तो सापता लगदा है कि जिड़े paper setter ने उनना ने time ज्यादा बनान विच नहीं लगाया होंदा इसलिए ओ छोटिया statement बन जान दिया है तो थोड़ा जैवी concept of चारात्मता remedial teaching दा क्लियर है ते बाकी ना compare करके तो लॉजिक वे apply करके वाला option है next है इते थोड़ा attack ता सोचा जा सकता है नाल तो नो सोचना पहेगा देखो लंबी है मुख देश है descriptive है इस नो प्रेफर करके logic लगा रहे हैं पाशादा मुख देश कल्ला पढ़ना कल्ला लिखना one-sided answer आगे ना पिछले नुकते जेड़े पिछले वीडियो चे दस्ते सी ओनाल भी अप्लाई हो रहे है जो तो सारे नुकते तुसी अप्लाई करते हो नाल डॉलेज प्लस तरकनूत फिर लेख लिखना स्कोना बहुत छोटा है अराम नल राइट अंसर मिल गया एक थोड़ा जा सोच समझ के क्योंकि ए दो बराबर है ज्यादा फरक नहीं जह नहीं है तुस्याना कंपेर कर सकते हो आम बोल चल किसे खास अलाके दी राजनिती दी सरकारी कमचकार एक दाल लंबी स्टेट्मेंट आ गई देखो पाव की है पहला अंदस्याना मीनिंग डैफिनेशन पाव लंबी स्टेट्मेंट ठीक हो सकती है राइट अंसर एस जा सकता है यह सब तो लंबी टेल है सब तो छोटी है इस ते बोल चाल दे सिदांत अपलाई उच्छी पाठ करें बच्चे नू बोलन दे वद तो वद ए जड़ी वद तो वद टाम है जिमें अलगतों वीडियो में कडियां हैं कुछ टाम्स जो तो यूज कीती हैं जान द दी शोर्टी दे दिन दिया हन क्योंकि नैशनल पॉलिसी लर्निंग थ्यूरीज नैशनल करिकूलम फ्रेमवर्क ते पोजीशन पेपर जे गलव किती गई है बार बार तो राइंट आसर डी ते चले गए नेक्स देख दें हां इस नुवे टैक किता जाता पाश्या दे सुन पाँ ग्रैंड करना पाशाय नों सुनना अलग है समयना लग है सुनना ते समयना विचारानों सुनना ते ग्रैंड करना हां यह वड़्डावी बन रहा है तरक भी असी कर लिया सो राइट अंसर दिल गया में धस रहां कि इस कॉश्चन ते यह नुक्ता अप्लाई किता जा सक्दा है देखो एक पैरा है विच्चो पढ़ना पढ़ना है कई वरत पैरे एड़े लंबे आंदे हन के टाइम बहुत कंज्यूम होंदा है मैट्स ते ग्रामर दे जड़े ग्रामर नहीं सौरी पैराग्राफ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन दे जड़े पार्ट ने ओ टाइम बहुत ज़्यादा कंज्यूम कर दे हन इसलिए ओ थे जहीं है स्ट्राइजिजी अप्लाई करके तुसी हना क्योंकि नन आफ दीज वाइड जयादा करना होंदा इसनों वाइड करता इसनों जयादा प्रैफर करना होंदा है यह थे तुसी लॉजिक जह जो पैरा पड़िया है जे कर टाइम नहीं है तो इसनों तुसी स्लेक्ट कर लिया एज राइट अंसर यह प्लाई नहीं हो सकता लगबग सेम है पढ़ना पएगा एकदम 71 जो है लॉंग टेल इकदम मिल गई है लॉंग टेल इसने अटैक किता है यह बाकिया नालों बहुत हद तक लगबग नहीं है यह दस माक्स मैं यह नहीं लिखते था दस तो बारा मेरे खेल गिंती करके देख लो कितने साथे कॉस्चन सही हो चुक्के ने एटीचर इन क्लास्रूम शोज रियल आपजेक्ट वन बाई वन एंड काल आउट दर नेम हर परपस इस दूइं दिस एक्टिविटेश मोटिवेट चाइल एंड मेक लेसन इंट्रस्टिंग हेल्पिंग दा लर्न टू अक्वायर विकेबलरी दिखिए ना वकेबलरी है वन टू वन अब्जेक्ट दे नाल ओदा नेम गल बन रही है ना तुसी यह देखो तरक बन रहा या तो राइट अंसर मिल गया फिर वी दि इस्टिक उसनों प्रेफर करना है नहीं अटैक हो सक्दा नहीं थोड़ा सुच्छा जा सक्दा है सो अच्छा पैरा भी है वी देखना है है इते नहीं अप्लाई हो सक्दा बिलकुल एक्वल ने नहीं अप्लाई हो सक्दा नहीं अप्लाई हो सक्दा नहीं अप्लाई हो सक् टेल है अटैक किता जा सकता है राही टांसर ली देखो तोड़ा टाइम किना बच रहा है वीडियो देखने था टाइम लगदा वैरी सौरी सो पैरे वला है टाइम ज्यादा लेंदा है इसलिए मैं इसनों इससे तरह चुलनागा टाइम बचौन लिए एक नुकता होर है 90 कोश्चन असी देखे है 90 कोश्चन देखे है ते कल्कुलेट कर लो 90 दे विच्चो जे दस कोश्चन वी ए सही होए हन ते एक सो पिजा दे विच्चो दस तो पंदरा कोश्चन असानी नल ठीक हो सकते हैं 2000 वी दा एक्जाम सी जिस ते असी लॉंगेस्ट टेल जा एक्स्ट शोटी वी टेल जी स्विच है उस विच्च लगबग 10 परसेंट कोश्चन जड़े ने ओ शॉट वाले भी ठीक एक्स्ट्रीम टेल वाले कोश्चन आते 100 परसेंट तुसी शोटी ना अपने अंक लेकिनी बना सकते हो यह थे थोड़ा लॉजिक लगाना पेंदा है इना नू कुछ उदार ना ने फॉर एक्जांपल यह मिडल वाली कोश्चन विच आन्दा है यह थे सब तो लॉंग टेल यह है शक किता जा सकता है लेकिन उस तो छोटी उस तो छोटी ते उस तो छोटी पर जदों सी रीजन अप्लाई कर दें हैं एते देते मैं प्रेफर किता गिफ राइटिंग दिगल है जन्यावी सब्सक्राइब के हमेशा राइट ऑंसर कुछ वार्ड हो सकते है वाइड के सब्सक्राइब कीया है सब्सक्राइबrs IIdi है नेगटिव स्टैम है नॉट लिख्या होया है फिर भी लॉंगेस्ट ते शॉटेस्ट नो मैं जल्दी देखांगा पर यह मिनूप क्योंकि मिनूप आशाबाने जानकारी है सी इसलिए मिनूप पताया के एजडा नॉट आया है इसने ही जिने पेपर बनाया है नॉट लगा एंड वकेबलरी येस है बिल्कुल ठीक है दा सिंबल्ज ओफे लेंगोज यार आर्बी ट्रेव एस एक जणा एक नूहाथी केंदा है दूसरा एलिपेंट कह रहा थी सटीप्री कह सकता है आर्बीट्री सिस्टेम है सो एठीक आ रहा है लॉजिक ते भी पूरा उतर्या है इसलिए राइटांस एदे विच लगबग ये थोड़ी जी ज्यादा है दूसरा मैं नुक्ता अपलाई किता के एदे विच बोथ टीचर ते लर्नर है एदे विच टीचर एकला है देखो पहला जड़ी गल करके आँ है वन साइड़ेड हो गया वन साइड़ेड हो गया ये दो है comprehensive बन गया जल्दी जल्दी ये मैं प्रेफर करना होया था इसनों करांगा सो सेंट्रला एडिया की है प्रिकॉशन की यूज करनी है हन साफदानिया विकलपा दी वक्तों नहीं करनी जित्थे option जा question तथात्मक है factual है वन वर्ड है गल हो चुके इकोल टेल हन जिरे पू होते हैं कर कि you जूंदा है अचाँ जिते बाइलांगाल है ओते उट के प्रेफरी इंगली नहीं है यूज कित्थे ज थे जो दो या तिन तो ज्यादा शब्द हन ठीक अए दब मोस्ट इंपोर्टन जित थे पाव अर्थ डिफ डैफिनेशन ए शब्द अंदेहन जिस दी पर बाशा पुछी गया मीनिंग पुछा गया है 100% ओ लॉंग टेल वला ही ठीक होएगा तरक दी वर्तों करनी ही करनी है हर हालाज जे टाइम है तरक दी वर्तों ता मतलब है कि टाइम है तह तरक करना है जे टाइम नहीं है तो फिर नुकता इससे तरह अपलाई कर देना है सबतों ज्यादा लॉंग टेल इस नुकते नुपलाई करने लिए पहला मीदस दिता है लेंगविज दे पेपर विच और सीडीपी दूजे नंबर दें दा मैथ विच सब तो कट और एनवार्मेंट विच बदम ते सस्टी विच एसस्टी विच वी सब तो ज्यादा यूज हो सकती है जिते एवल यह चीज़ां फैक्चुल वगेरा जो पिछे करके यह नहीं है इस दी वर्तों को दो करनी है जो पग जीरो तो दस परसेंट बहुत ज्यादा कट है लंबियां पूछा ने कल्प दियां तिन श्रेनिया नो याद रखना पएगा एक्स्ट्रीम वाली नो जरूर यूज करना है नौलेज फेल हो गई है तो लॉजिक नो यूज करना है लॉजिक फेल हो यह तै लंबी लेस्ट फूर पंचे स्टैटेजीज ने उना दे लिंक नीचे दिते गया है ओ वीडियो देखके तुसी मेरे ख्याल विच वी तो ती परसेंट तक और वदा सकते हो पर उस दें नाल नाल तो हनो वीडियो दिखनियां पैंगे जना विचे दस्या गया है कि केडियां टर्म यहां यूज कर दे हो तब वी तो ती प्रसेंट मांक्स तो सी वदा सकते हो इसार यहां वीडियो लर्न टू एक्चुलाइज प्लेविस्ट जाके एक बेसिक कोर्स विच पे यहां हो यहां लर्न टू एक्चुलाइज डॉक्टर तीरस सिंग थैंक यू